वन लाइन वातावरण और हमारे पर्यावरण में किसी ऐसे पदार्थों का समावेश होना जो हमारे लिए हानिकारक है, उसे प्रदूषण कहा जाता है। टू लाइन प्रदूषण विश्व की बढ़ती समस्या है, जिसके कारण हमारा पर्यावरण दूषित होता जा रहा है, जिसका प्रभाव हमारे जीवन पर भी पड़ता है। थ्री लाइन प्रदूषण मुख्यतः पाँच प्रकार का होता है: जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण तथा रेडियोएक्टिव प्रदूषण। फोर लाइन जल की शुद्धता व उपयोगिता में कमी आना ही जल प्रदूषण है, जो जल में दूषित पदार्थों के विसर्जन, मानव अपशिष्ट आदि कारणों से होता है। फाइव लाइन वायु की गुणवत्ता व शुद्धता में कमी आना ही वायु प्रदूषण है, जो वाहनों तथा कारखानों द्वारा उत्पन्न धुआँ तथा गैसों से उत्पन्न होता है। सिक्स लाइन वातावरण में अवांछित शोर या ध्वनि ही ध्वनि प्रदूषण है, जो वाहनों व कारखानों द्वारा उत्पन्न ध्वनि, लाउडस्पीकर, बिजली उपकरण द्वारा उत्पन्न ध्वनि आदि के कारण होता है। सेवन लाइन मिट्टी की उत्पादन क्षमता तथा शुद्धता में कमी आना ही भूमि प्रदूषण है, जो उद्योगों द्वारा उत्पन्न अपशिष्ट पदार्थों, प्लास्टिक, कांच आदि के मृदा में मिश्रित होने से उत्पन्न होता है। एट लाइन प्रदूषण के कारण हमारी पृथ्वी के चारों ओर उपस्थित ओजोन परत नष्ट होती जा रही है। यह ओजोन परत हमें सूरज से आने वाली हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। नाइन लाइन अधिक से अधिक पेड़ लगाकर व पेड़ों की अंधाधुंध कटाई पर रोक लगाकर हम बढ़ते प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं। टेन लाइन प्रदूषण को रोकने के लिए पेट्रोल, डीजल के स्थान पर सीएनजी वाहनों का उपयोग कर हम प्रदूषण पर नियंत्रण पा सकते हैं।